वेलकम बैक टो माई चनल पर आप से नोगा स्वागत है और आप लोग कैसे उमीद करता हूं आप लोग भी अच्छ होंगे मैं भी अच्छ हूं तो आज बात करेंगे कंप्रेसर के बारे में जो इसमें जो जो कट आफ स्विच्ट प्रेसर स्विच लगा होता है वो कितने प् प्रेसर काफी हीट हो रहा है तो ज्यादा हीट हो रहा है तो यहां पर जैसे इसमें प्लस माइनस लिखा हुआ हम प्लस करेंगे तो प्रेसर अधिक बनने के बाद कट करेंगा हमें माइनस करना है तो प्रिकम प्रेसर पर ही यह काट आफ हो जाएगा तो हमको 120 के आसपास इ यहां पर कट हो रहा है तो यहां भी 120 तक कवेट करेंगे 120 के आसपास सेट कर देंगे और हो सकता है जो सेट कि 120-125-3015 कितने पर कट आप होता है अभी चेक कर लेते हैं उसके बाद यह ज्यादा उभर हो रहा है अभी भी तो फिर से के आसपास प्रेशर कैंडीर है 120 तो यहांवी 120प कट गया है और इसको अब प्रेशर में करेंगे यहां वाल से ए रिलीज कर देंगे जो सेप्टी वाल है यहां से मैं करेंगे और देखं़ें से कितना प्रेसर में होने के बाद री स्टार्ट होता है यानि फिर से ओन होता है तो अभी तक तो नहीं हुआ है तो असी के असपास इस्टार्ट भी हो जाएगा तो इसका जो सेटिंग है उसके हिसाब से आप कोई प्रोब्लम हो यहां से आप यदि प्रेसर कम हो रहा है तो प्लस कर सकते हैं प्रेसर अधिक हो रहा है तो माइनस कर सकते हैं यदि इसके बावजूद नहीं काम कर रहा है तो हो सकता आप चेक किजिए प्रेसर स्विच जो है वो खराब हो सकता है आज की वीडियो में देंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपी के साथ धन्यवाद